नमस्कार, मैं हूं गौरव श्रीवास्तव। आप हमारे साथ देखा हमारा खास कार्यक्रम बात अपने देश की। भारत विश्व का सबसे बड़ा लोकतांत्रिक देश है और लोकतंत्र की मान्यता के हिसाब से यहाँ पर समय समय पर चुनाव होते रहते हैं और चुनाव प्रणाली भी है, चुनाव के उम्मीदवार भी हैं और लगातार देश में राजनीतिक सरगर्मियां चलती रहती हैं। क्योंकि यहाँ पर एक चुनाव एक नेशन की बात तो कही जाती है, पर इसके बावजूद अब तक वो बात हो नहीं पाई है और लगातार कहीं किसी भी जो साल होता है वो खाली नहीं होता है। कभी कोई साल में चुनाव होता है, कभी किसी विधानसभा चुनाव होता है, कभी राष्ट्रपति चुनाव होता है, कभी एमएलसी चुनाव होता है, कभी राज्यसभा चुनाव होता है, कभी पंचायत चुनाव होता है, कभी पार्षद चुनाव होता है, कभी नगर पंचायत चुनाव होता है, असेंबली चुनाव होता है, लोकसभा चुनाव होता है, राष्ट्रपति चुनाव होता है। तो तमाम तरह के यहाँ चुनाव लगातार चलते रहते हैं और राजनीतिक सरगर्मियां बनी रहती हैं। अगर चुनाव की बात करें तो चुनाव जिस समय चर्चा में है, क्योंकि ये जो साल है ये चुनावी साल हम बोलेंगे। चुनावी साल इसलिए बोलेंगे क्योंकि अभी हमने देखा कि मार्च में पांच राज्यों में चुनाव हुए, विधानसभा चुनाव हुए, जिसमें तमाम तरह के कीर्तिमान बने, जिसमें उत्तर प्रदेश में तैंतीस साल बाद बीजेपी दोबारा सत्ता में आई तो उत्तराखंड में दोबारा सरकार बनाई गई। जैसे कि उत्तराखंड में ऐसा होता नहीं था, सरकार जो भी बनती थी वो एक बार बनती, दोबारा सरकार नहीं बनती थी। बड़ा इतिहास बदला गया और सरकार वहां पर बनाई गई उत्तराखंड में। उसके बाद जो दूसरी सरगर्मी है थी, राष्ट्रपति चुनाव भी होना है और राष्ट्रपति चुनाव हो गया है। अठारह जुलाई को इसके जो है वो वोटिंग हो चुकी है और इक्कीस जुलाई को यानी दो दिन बाद उसका फैसला आएगा और ये बताएगा कि आने वाला जो राष्ट्रपति देश का वो द्रौपदी मुर्मू होगी या यूपीए के उम्मीदवार यशवंत सिन्हा होंगे। तो ये हो गई बात राष्ट्रपति चुनाव की, जिसका इक्कीस जुलाई को फैसला आएगा और पच्चीस जुलाई को शपथ लेगा देश का अगला राष्ट्रपति, क्योंकि चौबीस जुलाई को जो हमारे वर्तमान राष्ट्रपति हैं रामनाथ कोविंद, उनका कार्यकाल खत्म हो रहा है। पच्चीस जुलाई को ये शपथ ली जाएगी। इसके अलावा आगामी नवंबर दिसंबर में उम्मीद की जा सकती है कि गुजरात में, हिमाचल प्रदेश में चुनाव हो सकते हैं, होंगे, और साथ ही उम्मीद की जा सकती है कि जम्मू कश्मीर में भी चुनाव नवंबर दिसंबर में हो सकते हैं। साथ ही साथ जो देश के सबसे बड़े राज्य आबादी के हिसाब से उत्तर प्रदेश में पार्षदी यानी नगर निकाय चुनाव होने हैं, नगर पंचायत चुनाव होने हैं। तो ये भी प्रक्रिया अलग अपनी चलती रहेगी। पर अभी जो हम बात चर्चा कर रहे हैं वो चर्चा कर रहे हैं उस राष्ट्रपति चुनाव की, यानी डिप्टी प्रेसिडेंट, उपराष्ट्रपति, राष्ट्रपति से एक पद नीचे, यानी देश का दूसरा सबसे बड़ा मुखिया। पहला मुखिया प्रथम पुरुष यानी राष्ट्रपति और दूसरा मुखिया द्वितीय पुरुष यानी उपराष्ट्रपति। कार्यकाल लमसम बराबर है, पर जो उपराष्ट्रपति का जो चयन होता है वो थोड़ा सा अलग है। अलग हम इसलिए बोलेंगे क्योंकि जब राष्ट्रपति चुनाव होता है तो उसमें विधायक का वोट भी होता है, एमएलसी का वोट भी होता है, सांसदों का वोट भी होता है और यहां तक कि मनोनीत सांसद होते हैं वो भी वोट कर सकते हैं।
पर जो उपराष्ट्रपति चुनाव है ये बिल्कुल अलग है। उपराष्ट्रपति चुनाव में केवल जो दो सदन है, वो सदन आपका एक राज्यसभा, एक लोकसभा। संसद का उच्च सदन राज्यसभा और जो दूसरा सदन होता है लोकसभा, उसके जो मेंबर होते हैं, उसके जो सदस्य होते हैं, वो केवल उसमें वोट करते हैं। इसके अलावा राष्ट्रपति चुनाव से अलग, जहां पर राष्ट्रपति चुनाव में मनोनीत सांसदों को वोट करने की इजाजत नहीं होती है, वहां पर लोग मनोनीत सांसद भी वोट करते हैं। ये उपराष्ट्रपति जो चुनाव है इसकी व्यवस्था है। और सबसे बड़ी बात यह है कि राष्ट्रपति का चुनाव है वो केवल एक भूमिका है, जिसका प्रथम पुरुष और तीनों सेनाओं का प्रमुख। पर जो उपराष्ट्रपति चुनाव है, उपराष्ट्रपति का जो चयन होता है, उसके बाद जो भी उपराष्ट्रपति बनता है उसकी दो जिम्मेदारियां होती हैं। एक तो कार्यपालिका का दूसरा मुखिया यानी सेकंड पर्सन, दूसरी चीज वो राज्यसभा यानी सदन, संसद के उच्च सदन यानी राज्यसभा का सभापति भी होता है, पीठासीन अधिकारी यानी सभापति, उसकी अगुवाई में, उसके निर्देशन में राज्यसभा में कामकाज होता है। तो यहाँ पर दोहरी भूमिका उपराष्ट्रपति की होती है। अगर इस बार 2022 के चुनाव की हम बात करें तो ये उपराष्ट्रपति का चौदहवां चुनाव चुनाव होगा। इसके पहले अभी जो वर्तमान उपराष्ट्रपति हैं वेंकैया नायडू, इनसे पहले 12 उपराष्ट्रपति और रह चुके हैं और वेंकैया नायडू ने तेरहवें उपराष्ट्रपति के रूप में शपथ ली थी और उनका कार्यकाल खत्म होने वाला है। और उस कार्यकाल के खत्म होने से पहले ही चुनाव यानी 6 अगस्त को होगा और उसी दिन आपका वोटिंग भी होगी और उसी दिन गणना का की जाएगी और परिणाम भी सामने आ जाएगा कि देश का अगला उपराष्ट्रपति कौन होगा। हालांकि उपराष्ट्रपति की अलग एक अलग पहचान है। वेंकैया नायडू जो कि भाजपा भारतीय जनता पार्टी के बड़े चेहरे रहे हैं, उसके बाद जब उनको उपराष्ट्रपति पद के चुनाव में उतारा गया था तो उम्मीद की जा रही थी कि वो जीतेंगे और वैसा हुआ भी और वो जीते और अपने कार्यकाल के दौरान लगातार उन्होंने बेहतर तरीके से राज्यसभा का पद, जो सभापति का जो पद है, उसका निर्वाह किया। साथ ही साथ कार्यपालिका के दूसरे मुखिया के रूप में उन्होंने उनकी अलग एक अलग पहचान रही। पुराने नेता हैं और गहन अनुभव है। वेंकैया नायडू एक ऐसा नाम है जिसको देश विदेश परिदृश्य में सभी लोग जानते हैं। पर यहाँ पर जो उपराष्ट्रपति चुनाव है ये अब महत्वपूर्ण और हो गया है। महत्वपूर्ण इसलिए हो गया है कि इस बार उपराष्ट्रपति चुनाव है, राष्ट्रपति चुनाव में तो द्रौपदी मुर्मू जी और यशवंत सिन्हा चुनाव लड़ रहे हैं और परिणाम 21 जुलाई को आएगा। पर यहाँ पर जो 6 अगस्त को चुनाव होना है इसमें भी दो बड़े योद्धा टकराने वाले हैं। भाजपा गठबंधन से यहाँ पर बंगाल के वर्तमान राज्यपाल जगदीप धनखड़ को प्रत्याशी बनाया गया है, तो वहीं जो यूपीए यानी कांग्रेस गठबंधन की तरफ से पुरानी वयोवृद्ध नेता, पुरानी जानकार, पुरानी गहन अनुभवी मार्गरेट अल्वा पर मोहर लगाई गई है उम्मीदवारी की।
नामांकन हो चुका है। अब यहाँ पर ये सोचना है कि जो मार्गरेट अल्वा है और जो जगदीप धनखड़ है, उनकी भी टकराव कैसा रहेगा, कैसी रहेगी चुनौती। तो यहाँ पर मैं आपको बता दूं कि अगर बहुमत की बात करें तो राज्यसभा और लोकसभा मिला के जो सदस्य हैं वो मिला के यहाँ पर केवल 390 जिसके पास भी आंकड़ा रहेगा उस पार्टी का, उस गठबंधन का उम्मीदवार यहाँ पर उपराष्ट्रपति बन जाएगा। और जहां तक सूत्रों के मुताबिक अभी जो स्थिति है वो गठबंधन, भाजपा गठबंधन के पास लमसम लमसम इतनी व्यवस्था हो जाएगी कि उनका उम्मीदवार उपराष्ट्रपति बन सकता है। खैर वो तो छह अगस्त को साफ हो पाएगा कि कौन बनता है कौन नहीं बनता है, पर यहाँ पर जो उम्मीदवार हैं उनकी बात भी करना बहुत जरूरी है। जगदीप धनखड़ जो कि राजस्थान से बिलोंग करते हैं, झुंझुनू में जन्म हुआ था, उसके बाद जगदीप धनखड़ की अगर हम बात करें तो वकालत की, पहले भौतिकी से उन्होंने ग्रेजुएट किया, भौतिकी के बाद उन्होंने एलएलबी की, वकालत की, राजस्थान में बड़े वकीलों में उनकी गिनती, सुप्रीम कोर्ट में उन्होंने वकालत की। उसके बाद उन्नीस सौ नवासी में उन्होंने राजनीति में कदम रखा और राजनीतिक कदम रखते रखते पहले सांसद बने, उसके बाद विधायक बने, विधायक के बाद राज्य मंत्री बने, राज्य मंत्री के बाद अभी वर्तमान में जगदीप धनखड़ पश्चिम बंगाल के राज्यपाल के रूप में अपनी सेवाएं दे रहे हैं। जगदीप धनखड़ की बात करें तो प्रखर नाम इसलिए माना जा सकता है क्योंकि पश्चिम बंगाल के राज्यपाल के दौरान वो लगातार चर्चा में बने रहते हैं। चाहे पश्चिम बंगाल में चुनाव के बाद हुई हिंसा की बात करें, चाहे वहां पर मानवाधिकारी मूल्यों की बात करें, चाहे वहां पर अन्य व्यवस्थाओं की बात करें, चाहे कोई कमी की बात करें, चाहे राजनीतिक आरोप प्रत्यारोप की बात करें, जगदीप धनखड़ किसी भी मामले में आदमी को रियायत देते नजर नहीं आते हैं। एक राज्यपाल के रूप में, प्रदेश के प्रथम पुरुष के रूप में उनकी सेवाएं हमेशा से ही याद की जाती रही हैं, क्योंकि वो बिना किसी बेबाकी के साथ, बिना किसी परेशानी के साथ, बिना किसी भेदभाव के साथ अपनी बात रखते रहते हैं और लगातार वो ममता बनर्जी सरकार को कटघरे में रखते नजर आए हैं। हमेशा उनकी वाणी, हमेशा उनका पत्र जारी होता रहता है और ममता सरकार को घेरे में लेते आए हैं। तो कहना है कि अगर प्रदेश की सरकार कुछ गलत करेगी, वहां पर मानवाधिकार मूल्यों का नाश होगा, वहां पर आदमी परेशान होगा, वहां पर व्यवस्थाएं खराब होगी, वहां पर एक तरफा कार्रवाई होगी, तो एक राज्यपाल यानी प्रदेश के प्रथम पुरुष होने के नाते मेरा ये नैतिक कर्तव्य है, मेरा ये मौलिक कर्तव्य है कि मैं उसके खिलाफ आवाज़ उठाऊं। और मैं हमेशा से पत्र के माध्यम से, टिप्पणियों के माध्यम से अपनी आवाज़ उठाता रहता हूं और सरकार को सचेत करता रहता हूं कि ये गलत है और उस पर आप सुधार करिए।
और जगदीप धनखड़ की यही सोच, जगदीप धनखड़ की यही शैली उनको आज उपराष्ट्रपति चुनाव के लिए उम्मीदवार बना चुकी है। क्योंकि जगदीप धनखड़ वो नाम है जो लगातार चर्चा बने रहते हैं। जगदीप धनखड़ वो नाम है जो लगातार आरोप प्रत्यारोप का दौर बनाते रहते हैं। बनाते इसलिए रहते हैं कि उनका कहना है कि जो मेरा काम है, जो मेरा कर्तव्य है, मैं उसका पूरा करूंगा। अब, अब उसको मीडिया अगर आरोप प्रत्यारोप मानती, उसको सरकार आरोप प्रत्यारोप मानती, वो अलग बात है, पर मेरा जो उसूल है, मेरा जो सिद्धांत है, मैं उसी सिद्धांत का पालन करूंगा, अपने राजधर्म का पालन करूंगा। प्रदेश के प्रथम पुरुष यानी राज्यपाल होने के नाते जो मेरी शैली है, मेरा काम है, मेरा कर्तव्य है, उसका पालन करूंगा और उसके लिए मुझे कोई भी सरकार बाध्य नहीं कर सकती, उसके लिए मुझे राज्य सरकार बाध्य नहीं कर सकती। और मैं लगातार जो भी गलत होगा उसके खिलाफ आवाज़ उठाऊंगा और पत्र के माध्यम से समय समय पर सरकार को चेताता भी रहूंगा। और आपने देखा लगातार तमाम तरह की घटनाएं होती है पश्चिम बंगाल में, तो रिपोर्ट वो मांगते रहते हैं। तो ये चर्चा की बात है। अगर हम दूसरी तरफ अगर मार्गरेट अल्वा की बात करें तो 80 वर्षीय है और 1942 में उनका जन्म हुआ था। और मार्गरेट अल्वा वो शख्सियत है जिनका बड़ा नाम है। बड़ा नाम इसलिए बोलूंगा कि 4 बार राज्यसभा सांसद, बहुत बड़ी बात है, उपलब्धि है भाई। इसके अलावा एक बार लोकसभा सांसद और केंद्र सरकार में 4 बार राज्य मंत्री रही हैं। ये मार्गरेट अल्वा है जो कि यूपीए की उम्मीदवार हैं, जिन्होंने नामांकन किया है और चुनाव लड़ने जा रही हैं उपराष्ट्रपति का। मार्गरेट अल्वा जो महिला है, जो समय अनुसार हमेशा से देश के जो चर्चा है उसमें रही हैं, कभी अपनी किताब को लेकर रही हैं और अपनी कार्यशैली, अपनी जीवन शैली, अपनी आक्रामक शैली के लिए मैं आपको बता दूं उनको रवि मर्सी रवि अवार्ड भी दिया गया है। ये मार्गरेट अल्वा की बात मैं आपको बता रहा हूं। मार्गरेट अल्वा कांग्रेस के ऊपर कभी आरोप प्रत्यारोप भी करती थी, पर उनकी जो स्वच्छंद शैली है वो हमेशा से लोगों को भाती रही है। तमाम मामलों में, तमाम मुद्दों पर उनकी जो शैली है वो मुखर रही है और लगातार कई बार ऐसा भी रहा है कि अपनी सरकार के खिलाफ भी वो बयान देती रही हैं। और अनुभव तो मैं आपको बता रहा हूं कि 4 बार राज्यसभा सांसद, एक बार लोकसभा सांसद और सबसे बड़ी बात मैं आपको बताने जा रहा हूं, वो बड़ी बात यह है कि 4 राज्यों में वो राज्यपाल भी रह चुकी हैं, जिसमें उत्तराखंड की पहली महिला राज्यपाल के होने का जो गौरव है वो भी मार्गरेट अल्वा को प्राप्त है। बड़ा गौरव। मार्गरेट अल्वा वो नाम नहीं जो कि लोग जाने कि ये एक जनरल नाम है। मार्गरेट अल्वा वो नाम है जो कांग्रेस की पार्टी के महासचिव भी रही हैं, सांसद के रूप में उन्नीस सौ चौहत्तर से 2004 तक उन्होंने काम भी किया है। केंद्र सरकार में 4 बार महत्वपूर्ण महकमों की राज्य मंत्री भी रही हैं। इसके अलावा एक सांसद के रूप में उन्होंने महिला कल्याण के कई कानून पास कराने में भी अपनी प्रभावी भूमिका की।
और 6 अगस्त को 2009 से 14 मई 2012 तक उन्होंने उत्तराखंड के पहले राज्यपाल के रूप में काम भी किया। और सामाजिक और राजनीतिक क्षेत्र में किसी महिला के ओर से किए गए अहम योगदान के लिए मैंने आपको बताया कि 2012 में उन्हें मर्सी रवि अवार्ड भी दिया गया। इसके अलावा अगर हम कुछ चर्चाओं की बात करें, विवाद की बात करें, मैंने आपको बताया अपनी पार्टी पर भी आरोप प्रत्यारोप लगाती रही हैं और नवंबर 2008 में उन्होंने अपनी पार्टी कांग्रेस पर सीटों के लिए क्रय विक्रय का आरोप तक लगा दिया था। और इसी इस प्रभाविता, इसी मुखरता के कारण उनको पार्टी के महासचिव पद से हटा दिया गया था। और ये वो महिला हैं जो एक नाम है, ये वो महिला हैं जिन्होंने अपनी ज़िंदगी में कुछ ऐसे काम किए हैं जिनको लोग याद करते हैं। ये वो महिला है जिनकी छवि एक अलग छवि है और जिन्होंने अपने सिद्धांतों से कभी समझौता नहीं किया। ये वो महिला है जो राज्य सरकार में भी केंद्रीय मंत्री रही और तमाम सरकारों में केंद्रीय मंत्री रही हैं। इसके अलावा सबसे बड़ी बात यह है कि मार्गरेट अल्वा राजस्थान, गोवा, गुजरात, उत्तराखंड की राज्यपाल रह चुकी हैं। अगर सफ़र की बात करें तो उन्नीस सौ चौहत्तर में उन्होंने अपना सफ़र किया, राज्यसभा सफ़र। उसके बाद वो लगातार राज्यसभा सांसद मनोनीत हुई, बनी। उसके बाद लोकसभा सांसद भी उन्नीस सौ निन्यानवे में लोकसभा सांसद बनी और हाँ, हालांकि 2004 में चुनाव लड़ा था, वो चुनाव हार गई थी। उसके बाद लगातार मार्गरेट अल्वा राज्यपाल बनी रही। और अगर उनके राज्यपाल के सफ़र की बात करें तो 2014 तक वो राजस्थान की राज्यपाल थी। तो ये मार्गरेट अल्वा, हमने जाना कि मार्गरेट अल्वा कौन है, उनका क्या कार्यकाल रहा है। और अगर हम कार्यकालों की बात करें तो अनुभव की बात करें तो मार्गरेट अल्वा निश्चित रूप से जगदीप धनखड़ से ज़्यादा है। ज़्यादा इसलिए है क्योंकि यहाँ पर मार्गरेट अल्वा चार बार राज्यसभा सांसद रह चुकी हैं, मार्गरेट अल्वा एक बार लोकसभा सांसद रह चुकी है, मार्गरेट अल्वा चार बार राज्य मंत्री रह चुकी है महत्वपूर्ण महकमों में। इसके अलावा मार्गरेट अल्वा चार बार राज्यपाल रह चुकी है। बड़ी बात, क्योंकि चार बार राज्यपाल जैसे पद पर सुशोभित करना अपने आप में एक गौरव की बात है। तो भैया जगदीप धनखड़ की बात करते मैंने आपको बताया कि बड़ा संघर्ष किया उन्होंने भी, और शुरुआती जीवन से लेकर लोकसभा सांसद से लेकर विधायक से लेकर मंत्री से लेकर और पश्चिम बंगाल के राज्यपाल जैसे महत्वपूर्ण पद पर भी उन्होंने अपनी आवाज़ को मुखरता से सामने लाए। अगर मुखरता की बात करें तो जगदीप धनखड़ भी वही है और मार्गरेट अल्वा भी वही है, पर यहाँ पर बहुमत कुछ और बोलता है और बहुमत के हिसाब से आगामी उपराष्ट्रपति चुनाव में कौन जीतता है ये वक्त बताएगा। पर एक बात तो साफ है कि हमारे देश में चुनाव प्रक्रिया चलती रहती है और चुनाव प्रक्रिया के माध्यम से लगातार राजनीतिक सरगर्मियां हैं वो बनी रहती हैं। अभी राष्ट्रपति चुनाव का जो परिणाम सामने आएगा, मालूम पड़ेगा कि द्रौपदी मुर्मू राष्ट्रपति होंगी या यशवंत सिन्हा राष्ट्रपति होंगे। उसके बाद 6 अगस्त को फिर राष्ट्रपति चुनाव का, उपराष्ट्रपति चुनाव का परिणाम आएगा। गण पहले वोटें होंगी, इस पर गणना होगी और हमको मालूम पड़ जाएगा कि देश का अगला उपराष्ट्रपति कौन होगा, ये जगदीप धनखड़ होंगे या मार्गरेट अल्वा होंगी। इसके बाद फिर चुनाव की प्रक्रिया चलती रहेगी और गुजरात, हिमाचल प्रदेश और मान सकते हैं जम्मू कश्मीर में चुनाव भी होने हैं और साथ ही साथ देश के सबसे बड़े राज्य आबादी के हिसाब से उत्तर प्रदेश में भी यहाँ पर चुनाव होंगे, वो होंगे नगरीय निकाय चुनाव। तो यहाँ पर चुनाव की सरगर्मियाँ चलती रहेंगी और लगातार जनता देखती रहेगी कि कौन सी पार्टी आगे चल रही है, कौन सी पार्टी पीछे चल रही है। और यहाँ पर सरगर्मियाँ केवल केवल चुनाव की नहीं है, यहाँ सरगर्मियाँ कुछ धार्मिक भी चल रही हैं। लगातार आप देख ही रहे हैं, ज्ञानवापी मंदिर से लेके श्री कृष्ण जन्मभूमि ईदगाह की बात कर लें और चाहे अभी हाल में ही लुलु माल का प्रकरण आया है, वो भी लगातार सरगर्मी बना हुआ है। फिलहाल आज की चर्चा में इतना ही। नमस्कार।
कुछ भाव पुष्प।
आप देख रहे हैं प्राइम टीवी, सच साहस सरोकार।